क्या आप भी लंबे समय से Dry Eyes से पीड़ित हैं और ल्यूब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स डाल डालकर थक चुके हैं और फिर भी Dry Eyes को ठीक नहीं कर पा रहे हैं? नमस्कार, मैं Dr. Dinesh Sharma, Prakash Nethralaya एवं पंचकर्म केंद्र से आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से Ayurvedic treatment dry eyes को पूरी तरह से ठीक करने में मदद कर सकता है। मैंने पिछले video में आपको बताया था कि Dry Eyes के कॉजेज क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं, प्रिवेंशन कैसे किया जा सकता है और इनिशियल लेवल पे होम रेमेडीज के माध्यम से कैसे हम Dry Eyes से बच भी सकते हैं और मिनिमम सिम्टम्स को ठीक भी कर सकते हैं। आज उन लोगों के लिए जिनको Dry Eyes के मेजर सिम्टम्स आते हैं, Ayurvedic Treatment कैसे काम करता है, मैं आपको डिटेल में जानकारी दूंगा। देखिए, वात, पित्त और कफ तीन फिजियोलॉजिकल दोष को हम बहुत वीडियोस में बार-बार बात कर चुके हैं। वात माने वायु, पित्त माने गर्मी और कफ माने वाटरी कंटेंट। इन तीन बेसिक दोषों से ही हमारे पूरे बॉडी की कॉन्स्टिट्यूशन बनी है और इन्हीं में विकृति आने की वजह से शरीर के अंदर रोग पैदा होते हैं। आंख की स्ट्रक्चर के अंदर अलग-अलग सिम्टम्स, वात की विकृति भी हो सकती है, पित्त में एबनॉर्मेलिटी भी आ सकती है और कफ की पैथोलॉजी भी देखी जा सकती है। कौन से दोष की वजह से कैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, तीनों के विकार के कारण Dry Eyes की उत्पत्ति हो सकती है। Ayurveda में Dry Eyes को अभिसंध कैटेगरी के नीचे पूरा डिटेल में डिस्क्राइब किया गया है। वातज अभिसंध, पित्तज अभिसंध, कफज अभिसंध और एक चौथा जिसको रक्तज अभिसंध कहते हैं, जिसके सिम्टम्स पित्तज से एडवांस होते हैं। इनके सिम्टम्स को स्टडी करके कैटेगराइज किया गया है Dry Eyes को चार कैटेगरीज में। वात यानी कि आंख में जब चुभन ज्यादा हो, पेन ज्यादा हो। पित्त यानी कि आंख में जलन ज्यादा हो, आंख लाल बहुत ज्यादा रहती हो, आंख में बिल्कुल आग जैसी लगी हुई हो, ऐसे सिम्टम्स अगर फील हो। कफ जब आंखें सूजी हुई हो, स्वेलिंग इन्फ्लेम्ड आईज हो और उसमें से वाटरिंग लगातार होती हो, फोकस करने में प्रॉब्लम आती हो। और रक्तज अभिसंध में पित्त के ही सिम्टम्स बहुत एडवांस और एग्रेसिव तरह से अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं। एक आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट इन चारों तरह के सिम्टम्स को डिटेल में एनालाइज करके एक ड्राई आई के पेशेंट का ट्रीटमेंट प्रिस्क्राइब करते हैं। Ayurveda की ट्रीटमेंट की प्रोटोकॉल खाली लुब्रिकेटिंग कुछ आई ड्रॉप्स से नहीं होता। इसमें हम पहले भी जैसा कि हमने बताया कि निदान परिवर्जन Ayurveda का सबसे प्राइम ट्रीटमेंट है, यानी कि जिस वजह से Dry Eyes हुई है, जिस वजह से कोई भी रोग हुआ है, जब तक वो वजह दूर नहीं होगी डिजीज का परमानेंट समाधान नहीं किया जा सकता। इसी तरह से आज के परिप्रेक्ष्य में Dry Eyes के अंदर जब हम बात करते हैं तो आज की लाइफस्टाइल, स्क्रीन एक्सपोजर और खास तौर पे मोबाइल का जो बुरा प्रयोग है, पूरा दिन हम मोबाइल के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के ऊपर टाइम स्पेंड करते हैं। हमारी बॉडी अगर रिएक्ट कर रही है नेगेटिव साइड पे तो ही रोग आने की संभावना होगी। मोबाइल का एक्सपोजर सबसे प्राइम कारण के रूप में उभर के आता है। जब तक हम उसका इस्तेमाल करना बंद नहीं करेंगे, जब तक हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करना बंद नहीं करेंगे एक बार के लिए, जब तक शरीर की रिकवरी नहीं मिल जाती तब तक डिजीज पूरी तरह से ठीक नहीं होगा।
Ayurveda का ट्रीटमेंट जो dry eyes के लिए हम प्लान करते हैं उसमें डिटॉक्सिफिकेशन therapies शामिल हैं। पेशेंट को पहले स्नेहपान कराते हैं, दोष के आधार पर डिसाइड करके। स्नेहपान यानी कि घी का प्रयोग, इंटरनल ऑलिएशन, उसमें हैवी डोज में घी का प्रयोग किया जाता है। वो डॉक्टर डिसाइड करते हैं किस पर्टिकुलर मेडिसिन से घी का सेवन कराया जाएगा। डोज थोड़े थोड़े कई बार बढ़ाते भी हैं। सेकेंड लेवल पे, बाहरी लेवल पे भी हम ऑलिएशन करते हैं, अभ्यंग, तेल की मसाज, कुछ स्टीम बाथ भी इसमें दिए जाते हैं। देन बॉडी जब प्रिपेयर हो जाती है, इंटरनल और एक्सटर्नल लेवल पे फुल लुब्रिकेशन बॉडी में होगा, तब विरेचन ट्रीटमेंट सजेस्ट करते हैं। विरेचन यानी कि इंड्यूस्ड परगेशन, कुछ दवाइयां पिला के लूज मोशन ट्रीटमेंट करते हैं सिर्फ एक दिन के लिए, ताकि पूरे इंटरनल सिस्टम की क्लीनिंग की जा सके। देन कम्स द पार्ट नस्य, गर्दन से ऊपर का जो हिस्सा है नाक के थ्रू दवा डाल के इस हिस्से को क्लीन किया जाता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं नस्य। उस नस्य ट्रीटमेंट के साथ में नेत्रधारा, अलग अलग हर्ब्स का डिकॉक्शन बना के कई बार दूध में मिला के काढ़ा बनाते हैं, कई बार खाली मेडिसिन को पानी के साथ बॉयल करते हैं, डिपेंडिंग ऑन दोष। उन मेडिसिन से आईज की वॉशिंग करते हैं, बहुत सारे लेप इसमें लगते हैं। तक्रधारा, शिरोधारा, मेडिकेटेड ऑयल और बटर मिल्क और दूध को मिला के काढ़ों के साथ डिफरेंट फॉर्मुलेशंस के तहत सिर के ऊपर डालने के प्रोसेस को शिरोधारा, तक्रधारा का नाम देते हैं। लास्ट में जो प्रोसेस होता है वो उसको तर्पण हम कहते हैं। तर्पण में आंखों के चारों तरफ एक आटे का एक डैम बनाते हैं और उसके अंदर मेडिकेटेड घी को फिल करते हैं for a prescribed time duration. वो अगेन डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे, एक आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट ही डिसाइड करते हैं कि किस पेशेंट में कितनी देर तक किस मेडिसिन के साथ में ये सारे प्रोसीजर्स किए जाने हैं। पर्पस बिल्कुल क्लियर है, ये स्पेसिफिक ट्रीटमेंट है, जनरलाइज्ड ट्रीटमेंट नहीं है। हर एक dry eyes के पेशेंट की जरूरत अलग हो सकती है, उसी हिसाब से Ayurveda की अगर मैं बात करूं तो हर एक dry eyes के पेशेंट का ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल डिफरेंट होगा। आपकी Prakriti कैसी है, क्या आपने टेस्ट किया, आपके सिम्टम्स कौन से दोष में लाई कर रहे हैं? आप जब तक एक आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट से कंसल्ट नहीं करेंगे तब तक इन सब सवालों के जवाब नहीं पा सकते। अगर आपको यह प्रॉब्लम है तो आप हमारे बॉर्डरलाइन नंबर पर कॉल करके अपने डिजीज के बारे में डिस्कस भी कर सकते हैं, ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएं कि आपको वात की Prakriti का वातज अभिसंध है, पित्तज अभिसंध है, कफज है या किस तरह की सिवियरिटी में आप, आपका डिजीज है। Ayurvedic treatment इनिशियल स्टेज और मॉडरेट लेवल के जो पेशेंट्स हैं उनको पूरी तरह से ठीक कर सकता है। मैं इसे भी एक कदम आगे जाकर के आपको बहुत ही जिम्मेदारी के साथ ये बात बताना चाहता हूं कि इनिशियल और मॉडरेट लेवल के dry eyes के पेशेंट में तो कई दफा पंचकर्म थेरेपी करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। खाली diet, lifestyle को मॉडिफाई करके आयुर्वेदिक मेडिसिन को सही तरीके से जो प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन हैं उनका इस्तेमाल करने से पेशेंट dry eyes के सिम्टम्स को बिल्कुल पूरी तरह से हम ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आप किसी एक आयुर्वेदिक आई स्पेशलिस्ट से मिलें, आप हमारे साथ भी एक ऑनलाइन कंसल्टेशन के प्रोसेस में भी आ सकते हैं या आप हमारे क्लिनिक में आके भी मिल सकते हैं। आपके डिजीज को समझ के आपका ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल इनिशियल और मॉडरेट लेवल के सिम्टम्स को पूरी तरह से परमानेंटली खत्म कर सकता है।
जो एडवांस और सीवियर लेवल के Dry Eyes हैं, उन केसेस में पंचकर्म थेरेपी की जरूरत भी पड़ती है। बहुत सारे सिंड्रोमिक डिजीज जैसे शॉग्रन सिंड्रोम, जैसे स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम और जो दूसरी कॉम्प्लेक्स डिजीज हैं जिसमें ड्राइनेस सिर्फ एक सिम्टम के रूप में दिखता है, उन केसेस में एक लिमिटेशन रह सकती है, वो पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाते हैं बहुत मर्तबा, लेकिन उनमें भी आयुर्वेदिक इलाज करने से पेशेंट को रिलीफ मिलता है, फायदा मिलता है। Dry Eyes का Ayurvedic Treatment नेचुरल है, होलिस्टिक है, ये एक समग्रता से टोटलिटी में काम करता है। इसमें सिर्फ सिम्टम्स का सप्रेशन नहीं है कि हमने सिर्फ Dry Eyes के सिम्टम्स को lubricating eye drops, eye drops, eye drops खाली उनका इस्तेमाल करके सिम्टम्स को हमने सप्रेस कर दिया हो, ऐसा नहीं है। और Dry Eyes के Ayurvedic Treatment से हम ये भी उम्मीद कर सकते हैं कि Dry Eyes को परमानेंटली और पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। उम्मीद है आपको आज का video पसंद आया होगा। Video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि अगर आपको भी Dry Eyes से संबंधित कोई परेशानी है तो क्या आपके सिम्टम्स किस दोष के साथ मैच करते हैं, आप समझ पा रहे हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।